किसान भाइयों, आज मैं बताने वाला हूं गेहूं के खेती के बारे में। गेहूं की खेती में दूसरी सिंचाई कब करें और दूसरी सिंचाई में कौन सा खाद व उर्वरक डालें ताकि गेहूं में टिलरिंग अच्छे से हो और कल्ले अधिक बने। किसान भाइयों, गेहूं के फसल में अगर सही समय पर सिंचाई और सही खाद उर्वरक डालते हैं तभी हमें आगे जाके एक जबरदस्त पैदावार मिल पाती है। किसान भाइयों, आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, तभी क्या है आपको एक सही और सटीक जानकारी मिल पाएगी। नमस्कार किसान भाइयों, मैं प्रणव फिर से आपके अपने चैनल pranav krishikendra में स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ एवं कुशल मंगल से होंगे। किसान भाइयों, गेहूं के फसल में दूसरी सिंचाई हमें पहले सिंचाई के 20 से 22 दिन बाद कर लेना चाहिए। अगर आपकी खेत की मिट्टी भारी प्रकार की है जिसमें पानी धारण करने का क्षमता अधिक है तो आप पहले सिंचाई के 20 से 25 दिन बाद दूसरा सिंचाई कर देंगे। अगर आपकी खेत की मिट्टी रेतीले प्रकार की या हल्की प्रकार की है तो आप पहले सिंचाई के 15 से 16 दिन बाद दूसरा सिंचाई करेंगे। किसान भाइयों, सिंचाई मिट्टी के ऊपर भी निर्भर करती है। अगर आपकी खेत की मिट्टी भारी प्रकार की है तो आप पहले सिंचाई के 20 से 22 दिन बाद दूसरी सिंचाई लगा देंगे। अगर आपकी मिट्टी रेतीली या हल्की प्रकार की है तो आप पहले सिंचाई के 15 से 16 दिन या 17 दिन के बाद भी दूसरी सिंचाई कर देंगे। किसान भाइयों, अब मैं बात करता हूं दूसरी सिंचाई में कौन-कौन सी खाद उर्वरक कितनी मात्रा में डालें ताकि हमें गेहूं की एक जबरदस्त पैदावार मिल पाए। तो किसान भाइयों, दूसरी सिंचाई में सागरिका आपको देना है 6 से 8 केजी प्रति एकड़, क्योंकि सागरिका में वो सारी पोषक तत्व उपस्थित होता है जो कि हमारे गेहूं के फसल के लिए चाहिए होता है। उसके साथ आपको यूरिया ले लेना है 30 से 35 केजी। किसान भाइयों ध्यान रखिएगा, पहले सिंचाई और दूसरे सिंचाई में ही आपको यूरिया का प्रयोग करना है। तीसरे सिंचाई और चौथे सिंचाई में आपको यूरिया का प्रयोग नहीं करना है। अगर तीसरे और चौथे सिंचाई में यूरिया डालते हैं तो हमारा गेहूं के पौधे का जो लंबाई है वो अधिक हो जाती है और हमारे गेहूं के फसल हवा या तूफान में गिरने का संभावना रहती है। इसलिए किसान भाइयों, आपको दूसरी ही सिंचाई में 30 से 35 केजी प्रति एकड़ यूरिया का प्रयोग करना है। उसके साथ किसान भाइयों, सल्फर का प्रयोग 4 केजी के दर से प्रति एकड़ करेंगे। सल्फर का प्रयोग अगर आप लगाते समय नहीं किए और पहले सिंचाई में नहीं किए तो आपको दूसरी सिंचाई में जरूर करना है 4 केजी प्रति एकड़ के दर से। अगर पहले सिंचाई में आप सल्फर का प्रयोग किए तो आपको अभी सल्फर का प्रयोग नहीं करना है। और उसके साथ 2 केजी ह्यूमिक एसिड को डालना है। ह्यूमिक एसिड हमारा पौधे के जड़ को बढ़ाती है, जिससे क्या है पौधा मिट्टी से अधिक पोषक तत्वों को ग्रहण कर पाती है। इससे क्या है हमारा पौधा अधिक मजबूत भी बनती है और हवा तूफान में गिरने का संभावना भी बहुत ही कम होती है।
किसान भाइयों, गेहूं के दूसरे सिंचाई में अगर इस प्रकार से आप खाद का प्रयोग करते हैं तो मैं 100 परसेंट गारंटी के साथ बोल सकता हूं आपको एक ज़बरदस्त पैदावार मिलने वाली है और दूसरे किसान भी आपसे आकर सलाह ज़रूर मांगेगी। तो मैं आशा करता हूं आपको गेहूं के फसल संबंधित, गेहूं के दूसरे सिंचाई संबंधित एक सही और सटीक जानकारी दे पाया हूं। जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और अपने साथी किसान भाइयों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। और चैनल पे नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। इससे क्या होगा, मैं जब भी फसल संबंधित कोई भी नया वीडियो लाऊंगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ सके। धन्यवाद किसान भाइयों।